हलो फ्रेंड मैं डक्टर जीतेंद्र मोहन रुट्टा जोनपुर्ष मबाइल नमबर 91 चालिस और कालिस अक्काई जिरो चार जानबर 35 छासाथ तीन साथ डबल फॉर तीरानबर तीन सो पैसट चौबिस चौबिस चार आज हम लोग एंटिम कुरूडम 200 या एक हजार नमबर की दवा के होमियोपेथिक सिम्टम के बारे में डिसकस कर रहा है ब्लेक सल्फाइड आफ एंटिमनी में होमियोपेथिक प्रयोग के लिए मानसिक लच्छण और आमासे छेत्र के लच्छण इस और सदी का निर्णे कर आते हैं निर्माड कराते हैं निर्णा कराते हैं और अधिक जोस और घबराहट साथ में जबान पर मोटी सफेद महल चिड़चिड़ापन इस होसदी के अनेक लच्छणों की और तंकेत करते हैं सभी लच्छण सभी लच्छण गर्मी से और ठंडे पानी में नहाने से बढ़ते हैं सूर की गर्मी सहन नहीं हो सकती सरीर के थोड़ा सरीर के मोटा होने पेट बढ़ने की प्रविट्टी याद रखिये की जहां कहीं इस दवा के सभलता पूर्वकार करने की आसा होगी वहां दर्द का अभाव होगा छोटे जोड़ों का दर्द और इसके साथ आमासे के विकार भी मौजूद होंगे माइंड सिम्टम मन में मन के लिए अपने भाग पर बहुत चिंतित कुरुद विरोधी काम करें जो कुछ भी किया जाए संतोस जनक ना हो अपने ही उपर कुपित बोलना न चाहे चिड़ चिड़ा बिना कारण खोज खीज बच्चा छुआ जाना या देखा जाना पसंद न करे जरा भी ध्यान न देने से गुस्सा हो वाउक भेट सिम्टम सिर में दर्थ निरंतर दुखन हो जो चांद पर अधिक हो सीड़ियां चड़ने से नाने से आमा से खराब हो जाने से विसेश मीठी चीजें अधिक खाने या अमल सराब पीने से यह सरदर्द बड़े दाने जो दब गए हो परेश पैसानी में भारिपन और इसके साथ सर चक्राना मतली और नकसीर भी हो पर दर्द सर दर्द के साथ दानों का बहुत अधिक बढ़ना जड़ना आई सिम्टम में मन्द धसी हुई लाल खुजली हो सूजी हुई पलके चिपके किनारे कच्चे चिटके जीन पलक सूजन पोपटों और कनीनिका पर दाने पोपोटों और कनीनिका पर दाने पेट इस्टमक सिम्टम में भूख मिट जाती खटे पदारत और अचार आदी खाने की इच्छा साम को और रात को प्यास लगे डकार आए खाये पीए का स्वाद आए कलेजे में जलन मतली और वमन में नक्सवाम का 200 और एल एस्टोनिया 30 और 200 देने से बहुत अच्छा लाब हो जाता है बहुत अधिक चिर्चिड़ा हो जाए मुरोंगटे, मुरोटी, पैस्ट्री, अमल चीजे खाने और खटा अधिक चिर्चिड़ा अमल चीजे खाने खटी सराप पीने से, ठंडे पानी से, नहाने से अधिक गर्मी आजाने से और गर्म मौसम से आमासा है और अतड़ियों की तकलीफ है आती निरंतर डकार आए छोटे जोडों का दर्द आमासा है और अतड़ियों की तकलीफ के रूप में परिपर्तित हो जाता है मौ में सीटी लार आए मीठी लार आए भोजन करने के बाद अफरा आ जाए डकार आए खाए पिये का स्वाद आए का लेजे में जलन मितली वमन चाती से दूद पीने के बाद बच्चा फटा दूद फेके एथिवजा 30 या 200 देने से बहुत अच्छा लाब हो जाता है दूबारा चाती लेना न चाहे और बहुत अधिक चिड़चिड़ा हो जाए रोटी डबल रोटी पेस्ट्री अमल चीजें खाने और खटी सराब पीने से ठंडे पानी में नहाने से अधिक गर्मी खा जाने से और गर्म होसम में आमासे और अतड़ियों की तकलिफें आती है दिरंतर डकार आये छोटे जोड़ों का दर्द आमासे और अतड़ियों की तकलिफ के रूप में परिवर्तित हो जाता है स्टूल या मल, गुदा के रोक, तथा खाज, सल्फियूरिक एसिड, कलकेरिया सल्फ, 30 या 200 देने से, एलम, 30 या 200 देने से बहुत लाव होता है, ब्रिद में खास कर कब जोर, दस्त बारी बारी से, अतिसार जो तेजाबी भोजन करने और खटी सराव असनान करने अधिक गरम होने के बाद हो, और उसमें आम आए, सलैस्मिक बवाशीर सलैस्मा बराबर रसा करे, सक्त गाड़दार पकाना जिस से, जिसके साथ पानी जैसा पत्ला मल भी आए, सर्लां प्रदा, सर्लां प्रदा केवल सलैस्मा ही गिरे, असकार दस्तूँ